Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो। यहाँ पे एक बड़े Pharma Stock को हम आपके सामने रखेंगे, एक उधार मुक्त कंपनी, एक Debt Free Share को आपके सामने रखेंगे। इस बड़े ब्रांड से हम कुछ सीखने समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। अब आपके मन में क्वेश्चन होगा, अरे बड़ा ब्रांड है क्या, ये हमें क्या सिखा रहा है, ये क्वेश्चंस, क्योंकि ये बड़ा ब्रांड आपको बहुत कुछ सिखाने वाला है। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। प्राइस एक्शन का बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो जो हम बार बार आपके सामने लेके आते हैं अलग अलग एग्जाम्पल्स के साथ, वो है टू पॉइंट सिस्टम का डब्ल्यू रिवर्सल, जिसमें हम एमएसीडी का यूज करके डाइवर्जेंस को समझने की कोशिश करते हैं और प्राइस एक्शन के माध्यम से सवार हो जाते हैं और पेशेंस और रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर फोकस करते हैं। अभी रिसेंटली हमने आपके लिए निफ्टी की वीकली ऑप्शन सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट ये आपके लिए लेके आए हैं और बहुत ही साधारण सी ये मैं कहूँगा ऑप्शन सेलिंग की स्ट्रैटेजी, बहुत ही सिंपल, बहुत ही प्लेन। अगर आप इसको देखोगे आप खुद समझ जाओगे यार करना क्या है। इसमें भी अगर कोई चीज़ की ज़रूरत है तो वो है पेशेंस की। अगर आपके पास पेशेंस है तो जहां पे आप हो आप वहीं पे रहो या आप अपनी डायरेक्शन में चले जाओ, आप पॉजिटिव हो। आप गलत तभी होगे जब तुरंत के तुरंत चीजें आपके अगेंस्ट चली जाए, तभी आप लॉस में रहोगे। अदरवाइज ये बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज, आप इसको देखें, समझे, सीखे। हम चलते हैं Pfizer, एक उधार मुक्त कंपनी, एक debt free stock, market capitalisation पहुंच चुका है 25,000 करोड़, जो कि अपने आप में बड़ा नंबर है। अगर इस स्टॉक को देखें तो आप Pfizer इंडिया में तो ये लिस्टेड इस तरीके से है, अगर बाहर जाओगे तो Pfizer के ब्रांड को आप समझोगे। अभी आप यूएस मार्केट में जाइए, यूरोपियन मार्केट में जाइए, जबरदस्त मार्केट इसकी इन एरियाज में है, इन जोन्स में है। और अगर इस स्टॉक को और डिटेल में समझते हैं, इस स्टॉक से जैसे मैंने आपको कहा कुछ ना कुछ आप सीखोगे, तो Pfizer के स्टॉक से हम क्या सीख रहे हैं। अगर मैं लास्ट साइकिल Pfizer की स्टार्ट करूं तो ये अक्टूबर में स्टार्ट हो रही थी। अब ध्यान देना, अक्टूबर में इस स्टॉक का प्राइस था ऑलमोस्ट 3900 4000 के आसपास, जहां पे ये साइकिल स्टार्ट हुई। वहां से लेके अब तक आप कहोगे यार बढ़िया रैली थी। जैसे मैं आपको बार बार कहता हूं कि हर स्टॉक कुछ ना कुछ सिखाता है। अक्टूबर से लेके इस साल तक ये मात्र और मात्र 40% के आसपास ही भागा है। ज्यादा भागा है? नहीं भागा है। जरा सोचिए, इस दौरान स्टॉक्स आसमानों पे पहुंच गए, लेकिन ये 44% कुल भागा है। आप कहोगे यार ये तो क्या ही भागा है, है कि नहीं है? बट एक साल में फोर्टी फोर परसेंट, फोर्टी परसेंट बहुत होता है। लेकिन अभी भी जो है यहाँ पे इस जोन तक जाने के लिए मैं कहूँगा कि इस जोन तक के लिए भी ऑलमोस्ट 55%, क्या ये कम होता है? मुझे तो नहीं लगता। साल भर के अंदर, अभी साल भर भी पूरा नहीं हुआ है, बट मैं इसके बड़े टाइम फ्रेम पे आपको लेकर जाऊंगा, उससे आप कुछ ना कुछ सीखोगे।
Pfizer का स्टॉक इतना बढ़िया बेहतरीन क्वालिटी का स्टॉक है क्योंकि इसने बहुत ही हेल्दी करेक्शन दी है। ये 2007-8 की करेक्शन, ये 2012-13 की करेक्शन, बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी की करेक्शन है, 2017-18 की करेक्शन है। और उसके बाद देखिए क्या रैलीज आपको देखने को मिली, एक बड़ी करेक्शन फिर से अभी आई। तो अच्छे स्टॉक्स जो हेल्दी स्टॉक्स है, ऐसा नहीं टाइम करेक्शन का भी होता है, हमेशा स्टॉक भागते नहीं रहता। देखिए इसने भागा, एक बढ़िया हेल्दी करेक्शन दी, देखिए कितने साल तक की करेक्शन दी, फिर से भागा, हेल्दी करेक्शन दी, फिर से भागा, हेल्दी करेक्शन दी। और ओवरऑल अगर आप देखोगे इस लेवल से ये कहाँ पहुंच चुका है, लेकिन हर बार इसने करेक्शन दी, इस बार भी इसने करेक्शन दी और भागने लग गया। लेकिन सवाल ये आता है कि जब करेक्शन आती है यार इसको कैसे समझें, तो हमको आपको बार बार कहते हैं यार स्टॉक को देखिए, करेक्शन को समझना है आपको, हमने बेसिक सिचुएशन आपको बता रखी है और आपको उसके बाद पेशेंस की जरूरत है। देखिए बहुत ही बेसिक, कितना जबरदस्त तरीके से आपको लोअर लो देखने को मिल रहा है, बहुत ही साधारण। आपको क्या देखने को मिल रहा है, higher low. What is this called? This is called divergence. अब आप इसको डाइवर्जेंस देखोगे तो आप इसको समझोगे भाई ये क्या बन गया आपका डब्ल्यू पैटर्न का सिचुएशन। जैसे ही आपको डाइवर्जेंस दिखता है, ध्यान रखें इस बात को, हर वीडियो में हम लगभग लगभग आपको बताने की कोशिश करते हैं डाइवर्जेंस के बारे में। डाइवर्जेंस दिखते ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है स्टॉक जब ये मोमेंटम पकड़े, उससे पहले ये हमारे लिए कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि हमें बस वॉच लिस्ट में ऐड करके देखना है या कब मोमेंटम पकड़। कहीं पे भी वीकली चार्ट में आपको डाइवर्जेंस दिखता है, उसके बड़े टाइम फ्रेम पर देख लीजिए किस तरीके से, जैसे अभी हमने बड़े बड़े टाइम फ्रेम पे देखा है इंपल्स के बाद करेक्शन का फेज चल रहा है और अभी ये इसने हमको डब्ल्यू का फॉर्मेशन दे दिया और कभी भी ये पॉजिटिविटी अगर यहाँ से देता है तो एक बड़ी रैली आने वाले टाइम पे दे सकते हैं। This is just a theory, एक थीसिस आपने बना ली अपने स्टॉक के चार्ट को देख के, प्राइस एक्शन को देख के, इसके टू पॉइंट सिस्टम को देख के। और जैसे ही ये मोमेंटम पकड़ लेता है तो आपको पता है भाई आपका एंट्री एरिया क्या है। फिर से करेक्शन आती है और फिर देखिए दोबारा एंट्री का मौका, आपको पता है भाई आपका एंट्री का मौका क्या है। तो ऐसी सिचुएशन में चाहे स्टॉक कितना बड़ा क्यों ना हो, प्राइस एक्शन वही है। हमने आपको बड़े बड़े स्टॉक जहां पे Honeywell automation, three M India, Bosch, ऐसे शेयर्स भी आपने देखा, प्राइस एक्शन कॉमन है। एस्कॉर्ट्स जो कि आप देखोगे तो बड़े बड़े स्टॉक प्राइस के मामले में हो या फिर पेनी स्टॉक्स क्यों ना हो, जहां पे हम ट्राइडेंट जैसे, एच एफ सी एल जैसे स्टॉक्स की बात किया करते थे, ये पेनी स्टॉक्स थे अपने आप में। तो ये स्टॉक्स को भी अगर आप देखोगे तो प्राइस एक्शन कॉमन है, बस आपको पेशेंस की जरूरत होती है, एंट्री के बाद रिस्क मैनेजमेंट की जरूरत होती है। तो चलिए यहाँ पे जैसे हमने एंट्री ले ली, मान के चलिए मोमेंटम में आते ही इस कहीं पे जोन पे क्या लेवल है, फोर थाउजेंड को लेते हैं, थोड़ा राउंडेड फिगर है, फोर थाउजेंड पर आपने एंट्री ले ली और आपका स्टॉप लॉस डीप। कभी भी यहाँ पे जब आप एंट्री लेते हो, so this is your स्टॉप लॉस पॉइंट जो है ऑलमोस्ट थर्टी फाइव हंड्रेड के आसपास। तो आपको दिख गया भाई पाँच सौ का रिस्क आपने ले लिया, दिख गया रिस्क ले लिया। अब पाँच सौ का रिस्क अगर आप लेते हो तो अगर आप दस शेयर भी खरीदते हो तो सीधे सीधे आपको दिख रहा है यार ये पांच हजार का रिस्क है। तो पहला क्वेश्चन अपने आप से, क्या ये पांच हजार का रिस्क अफोर्डेबल है? अगर है तो आगे बढ़ना है, अगर नहीं है तो कितना रिस्क अफोर्डेबल है उसके हिसाब से आगे चलना है। देखिए मैं आपको बार बार बहुत ही सिंपल प्लेन भाषा में समझाने की कोशिश करता हूँ रिस्क मैनेजमेंट के बारे में। मार्केट आसमानों पे जाता है, पीक पे मान लो यहाँ चला गया, मैं आपको कभी भी नहीं कहूंगा कि यहाँ पे कभी किसी स्टॉक को ये जाते हुए टकरा रहा है और इसको बाय करें, ब्रेकआउट के लिए बाय करें। आपको हमेशा हम जड़ पे समझते हैं कि जड़ पे समझे, जड़ पे बाय करें। जब साइकिल स्टार्ट हो रही है डेली टाइम फ्रेम पे आप देखोगे तो बहुत ही छोटी, बड़े टाइम फ्रेम पे आपने देखा कैसी सिचुएशन है, बहुत ही देखिए बिल्कुल close to the moving average हम लोग होते हैं, क्लोज टू 200 ऐसे में हम लोग होते हैं, तो ये हमारे लिए सबसे लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी होती है और बड़े टाइम फ्रेम पे फिर आप इसको एंजॉय करते हो। तो ये Pfizer के शेयर को आपने देखा, भले ही आपको जो है गेन कम मिले, लेकिन जब बड़े टाइम फ्रेम की बात है तो वो बात ही कुछ और है। डेली टाइम फ्रेम पे आप फिर से देखिए, फिर दोबारा आया ये अभी पंद्रह मई के आसपास दोबारा अपॉर्चुनिटी यहाँ पे तैयार हुई, ये सब चीज़ क्लोजिंग आई, वापस यहाँ पे हो रहा था तो ऑलमोस्ट फोर्टी फोर हंड्रेड के आसपास, और उसके हिसाब से भी, भी देखिए रैली है। बट मैं ये कहूँगा भाई इतना बड़ा स्टॉक है, इसकी जस्ट साइकिल जो है वो स्टार्ट हो रही है, तो ये मैं कहूँ पिछले अगर आप रैलीज को देखो कितने ज़बरदस्त गेन्स दिए हैं। परसेंटेज वाइज देखते हैं, अगर मैं बिल्कुल जड़ से नहीं कहूँगा इंपल्स लेग को, यहाँ से कहूँगा कि जहाँ पे आप एंट्री की प्रोबेबिलिटी होती है एक सौ बीस परसेंट, आप देखना यहाँ से जहाँ से प्रोबेबिलिटी होती है देखिए डेढ़ सौ परसेंट, one sixty, one seventy percent, मतलब इतने रिटर्न्स पास्ट में दिया। आप टाइम भी देख सकते हो कि कितना कितना टाइम लगा। अगर यहाँ से देखें इस सौ परसेंट के लिए ऑलमोस्ट अट्ठाईस महीने लगे, और इस, इस यहाँ पे देखते हैं तो कितने टाइम लगा, ऑलमोस्ट एक सौ बीस परसेंट के लिए बीस महीने लगे, मतलब दो दो साल में इसने बढ़िया रैलीज दी हैं। अब यहाँ से देखिए इसको यहाँ तक पहुंचने के लिए ऑलमोस्ट तीन साल के आसपास लगे, तो दो से तीन साल जब लग रहा है तो बढ़िया रैली आपको ये दे रहा है। ये Pfizer का शेयर है। और बीच में जो उतार चढ़ाव होते हैं, बड़े टाइम फ्रेम पे तो आपको क्लीन पिक्चर दिख रही है, लेकिन छोटे टाइम फ्रेम पे देखिए कितने उतार चढ़ाव है। इससे आपको डर नहीं लगेगा जब आप बड़े टाइम फ्रेम्स को फॉलो करते हो, क्योंकि ये रिलायबल है, आपको पता है आपका लॉस एरिया क्या है, आपको पता है सिचुएशन क्या है, तो हमेशा बड़े टाइम फ्रेम के ऊपर रहें। बड़े टाइम फ्रेम थोड़ा रिलायबल होते हैं, आप अपने रिस्क को मैनेज, लॉस को कैसे कम कर सकते हो, पोजीशन के साइज को मैनेज करके आप जो है रिस्क मैनेज कर सकते हो। तो ये छोटी छोटी बात है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट बात है। ये Big Brand Pharma का Debt Free Share हमें सिखा के जा रहा है। वाइंड अप करता हूँ वीडियो को और उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए और आपसे यही कहूँगा प्रैक्टिस कीजिए। मैं आपको प्रैक्टिस के लिए बार बार क्यों कहता हूँ, क्योंकि मेरे पास आप लोगों के रिप्लाई नहीं आते कि आप प्रैक्टिस करते हो या नहीं करते। तो कमेंट के थ्रू बताएं, अगर आप प्रैक्टिस करते हो तो यस लिखिए, यस आई डू, और अगर आप नहीं करते हैं तो ये भी लिखिए नो और क्यों नहीं करते, फिर नहीं करते हैं तो करते हैं तो बढ़िया है, अगर नहीं करते हैं तो क्यों नहीं करते, व्हाट इज द रीजन, क्योंकि प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। मार्केट में बने रहना है तो प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। वीडियो को आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you, thank you for watching the video.